Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस के लिए रीडिंग होती है। ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो हम देखेंगे कि आपके पर्सन आज कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो, सबसे पहले है हमारे पास eight of swords, the Emperor, Death and Rebirth, Three of Cups. Bottom of the deck पर हमारे पास है फोर ऑफ कप्स। सो ये नंबर थर्टीन है, three plus one four, four and four, four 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 किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। सो फोर जो है ये स्टेबिलिटी का नंबर भी है। सो मे बी आपके पर्सन स्टेबिलिटी चाहते हैं ज़िंदगी में, स्टेबिलिटी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। आ, कुछ चीज़ें हैं उनकी लाइफ में जो मूव नहीं कर रही हैं, जो आगे नहीं बढ़ रही हैं और उनको ऐसा लगता है कि उनके पास कंट्रोल नहीं है, उनके पास पावर नहीं है, उनको ऐसा फील होता है। ये कार्ड हमारे पास है तो सही, बट I really feel कि आपके पर्सन थोड़ा हेल्पलेस या होपलेस फील करते हैं अपनी लाइफ के बारे में। सो सेटिस्फाई नहीं है ये इंसान अपनी लाइफ से। सो, आपकी ऑफ़र ये इंसान ठुकरा चुके हैं एक दफ़ा, लव ऑफ़र। आपके शायद सिर्फ दोस्त बन के रहना चाहते हैं और मे बी एक पॉइंट पर आकर उन्होंने कहा कि हमें दोस्ती भी नहीं रखनी चाहिए क्योंकि हम आप बार बार हर्ट होंगे, बिकॉज़ आप उनसे प्यार करने लग गए, उन्होंने आपकी फीलिंग्स के बदले में वो प्यार आपको नहीं वो दे पा रहे, तो इस सिचुएशन से आप बार बार हर्ट होंगे। हो सकता है उन्होंने आपसे ये तक बोल दिया कि अब हम फ्रेंड्स भी नहीं रहते हैं। ये इंसान आपके साथ ट्रू थे इस हवाले से, आपको धोखा नहीं देना चाहते थे या आपका फ़ायदा नहीं उठाना चाहते थे। सो उसका रीज़न ये है कि ये इंसान अपनी ज़िंदगी के कुछ इनके मामलात हैं, I don't know क्या मामलात हैं, बट कुछ चीज़ों में ये इंसान फंसे हुए हैं और उनको लगता है कि फ़िलहाल वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कोई भी कनेक्शन, कोई भी रिलेशनशिप वो नहीं बना सकते हैं। हो सकता है इधर उधर उनसे कुछ गलतियाँ भी हुई हैं, यानी उन्होंने आपको लीड किया, कहीं ना कहीं उन्होंने आपको कोई मिक्स्ड सिग्नल या मैसेजेस दिए जिसकी वजह से आप उनके प्यार में पड़ गए और वो फिर पीछे हट गए। उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली अपनी उन हरकतों की, उन बातों की। आपने उनसे बोला होगा फिर ये क्यों किया, फिर ऐसा क्यों कहा, फिर ऐसे टाइम क्यों दिया मुझे अगर मेरे साथ चलना नहीं था। सो उन्होंने वो सारी चीज़ें फ्रेंडशिप में डाल दी कि बस एज अ फ्रेंड वो आपके साथ हैं, राइट। मुझे रिलेशनशिप नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर, था भी तो I feel कि ख़त्म हो गया है, ब्रेकअप है, सेपरेशन है। बट ये इंसान आई फील कि दोबारा एज अ फ्रेंड आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आना चाहेंगे। ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन जिनके लिए आपकी रीडिंग देख रहे हैं वो आपसे प्यार भी करते थे, उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स भी थी, लेकिन वो कभी आपसे शेयर नहीं करना चाहते। फॉर वट एवर रीज़न ये इंसान नहीं आपके साथ कभी भी शेयर नहीं उन्होंने किया, ना वो करना चाहते हैं। ये इंसान, आप शायद इनको कभी समझ ही नहीं पाए कि ये क्या इंसान थे, इन्होंने क्यों आपके साथ किया जो भी किया, जैसा भी बिहेव किया, क्या उनकी इंटेंशंस थी, आप आज तक शायद नहीं समझ पाए हैं कि ये कौन इंसान है और क्यों उन्होंने आपको हर्ट किया। वो आपसे शुरुआत में ही कह सकते थे कि हम नहीं चल सकते या जो भी है, राइट। सो चीज़ें बड़ी गलत जगह पर जाकर ख़त्म हो गईं, बहुत आगे बढ़कर आपके दिल में फीलिंग्स पैदा हो गई और फिर चीज़ें ख़राब हो गईं और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हर्टिंग और चैलेंजिंग रहा है। सो इस कनेक्शन की वजह से आप लोग बहुत ज़्यादा चेंज हुए हैं, आपकी ज़िंदगी में बड़े मेजर मेजर चेंजेस आए हैं, आपकी सोच में तब्दीली आई है, कुछ ना कुछ बहुत चेंज हो गया, आप पहले जैसे नहीं रहे हैं इस कनेक्शन की वजह से। और हो सकता है कि कोई नेगेटिव कोई चेंज भी आया हो, पॉजिटिव चेंज भी आया होगा, सोल ग्रोथ हुई होगी आपकी। नेगेटिव इन अ सेंस कि मे बी आपको ये लगता होगा कि आप हर वक्त रोते रहते हैं, आप हर वक्त सैड रहते हैं इस कनेक्शन की वजह से, ये होता होगा कभी-कभी आपके साथ। बट I feel कि ये एक चैलेंजिंग टाइम है और गुजर जाएगा। आ, मुझे ये ज़रूर नज़र आ रहा है कि ये इंसान एज अ फ्रेंड फिर से आपकी ज़िंदगी में एंटर हो सकते हैं। हो सकता है कि वो आपसे ये कहें कि चलो दोस्त के तौर पे रह लेते हैं, बट वादा नहीं करेंगे एक दूसरे से, देखेंगे कि फ्यूचर में कोई पॉसिबिलिटी बनती है हम दोनों के दरमियान, रिलेशनशिप होता है या नहीं, देखेंगे। जस्ट हम फ्लो के साथ चलेंगे लाइफ के और एक दूसरे को फोर्स नहीं करेंगे, कुछ इस तरह का वो कह सकते हैं आपसे। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.